गुड मॉर्निंग बेटा। आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपनी 9th क्लास की एसएस का भूगोल के पार्ट का लेसन फर्स्ट भारत आकार और स्थिति, कि जो हमारा भारत है उसका आकार कैसा है और उसकी स्थिति, ये सारी की सारी जो जानकारी है वो हम ग्लोब के माध्यम से और मानचित्र के माध्यम से प्राप्त करेंगे। हम ग्लोब के द्वारा और मानचित्र के द्वारा जो भारत का जो आकार है हमारी इस पृथ्वी पर वो कैसा है, उसका क्षेत्रफल कितना है, उसका अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार कितना है, इसके अलावा उसके उत्तर में कौन से पड़ोसी देश हैं, पूर्व में कौन से हैं, दक्षिण में कौन से हैं, पश्चिम में कौन से हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में हम इस लेसन के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत 1947 में आज़ाद हुआ। आज़ादी के बाद भारत ने अपना बहुत विकास किया है और ख़ासकर पिछले 50 वर्षों में। ये देखिए, पिछले 5 दशकों में भारत ने सामाजिक और आर्थिक रूप से जो है बहुमुखी उन्नति की है। और ये उन्नति किन किन क्षेत्रों में हुई है? कृषि। फॉर एग्जाम्पल, जब देश आज़ाद हुआ तो देश के पास अन्न के भंडार बहुत कम थे। आज कृषि के अंदर भारत पूर्णतः आत्मनिर्भर है और 130 करोड़ से अधिक जनसंख्या को खाद्यान्न की किसी प्रकार की भी कोई समस्या नहीं है। सेकंड है बेटा हमारे पास उद्योग। आज भारत के अंदर सूती कपड़ा उद्योग, लोहा इस्पात उद्योग, सीमेंट उद्योग, पेट्रो रसायन, कोई भी ऐसा उद्योग धंधा नहीं है जो भारत के अंदर ना हो। जबकि जब देश आज़ाद हुआ था तब औद्योगिक स्थिति भारत की बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, क्योंकि उपनिवेश के कारण अंग्रेज़ों ने भारत का विकास नहीं होने दिया।
उसके बाद हमारे पास आता है तकनीक। तकनीक की अगर हम बात करें तो आज भारत जो है तकनीक के मामले में बहुत सक्षम है। आपने अभी पीछे देखा होगा मंगल ग्रह के ऊपर हमने मंगलयान भेजा था। ये तकनीक ही है भारत की। हमारे खुद के इनसेट है जो समय समय पर हमें मौसम संबंधी जानकारियाँ या अन्य जो गतिविधियाँ होती है भौगोलिक, उनकी जानकारी देती है, सैटेलाइट जिसे हम बोलते हैं। और भी बहुत सी तकनीक हैं। बाय एग्जाम्पल मिसाइल हम भारत में खुद निर्माण कर रहे हैं। एपीजे अब्दुल कलाम को इसका श्रेय जाता है, जिसे मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। भारत जो है स्वदेशी मिसाइल बनाता है, खुद निर्मित करता है उनको। इससे हम ये कह सकते हैं कि तकनीकी रूप में भी भारत क्या है, बहुत सक्षम है। इसके साथ साथ सर्वांगीण जो है आर्थिक विकास हुआ है, प्रति व्यक्ति जो आय है उसके अंदर हमने बढ़ोतरी की है और आज के इस सदी में, इक्कीसवीं सदी में विश्व के अंदर भारत का परचम जो है हर क्षेत्र में लहरा रहा है। अब हम बात करते हैं हमारे भारत की स्थिति की। हमारे भारत की स्थिति की जब आप इस स्थिति को देखेंगे ध्यान से, अभी मैं ये देखिए हमारा नेक्स्ट पॉइंट है स्थिति। अब आपके सामने ये जो मैं सर्कल में ले रहा हूं, भारत और विश्व, यानी कि ये जो आपके सामने एक आकृति दिखाई दे रही है, इस आकृति का नाम है ग्लोब। क्या है बेटा? ग्लोब। अब ना जब आप इस आकृति को देखोगे ना तो ग्लोब क्या है आपको ऑटोमेटिक पता लगेगा। जैसे कि देखने में ये जो सामने हमें आकृति दिखाई दे रही है, जो ग्लोब है, ये हमें देखने में कैसी दिखाई दे रही है? पृथ्वी जैसी। तो इसका मतलब ग्लोब क्या है? ग्लोब पृथ्वी का एक क्या है? प्रतिरूप है। उसका क्या है? प्रतिरूप है, जिसके ऊपर हम किसी भी देश की स्थिति का क्या कर सकते हैं? अध्ययन कर सकते हैं। प्रश्न आ जाता है बहुत बार ये कि ग्लोब किसे कहते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर बहुत बड़ा जो भाग है इस ग्लोब का वो किस रंग में है, ये देखिए आप, ये रंग कैसा है? नीला है। कैसा है बेटा?
नीला हमें दिखाई दे रहा है ना। और नीला रंग हम अंतर्राष्ट्रीय जो हमारे मानक है मान मैप के मानचित्र के, वो पानी में के लिए यूज़ करते हैं। और हम सभी को पता है कि लगभग लगभग तीन चौथाई पृथ्वी जो है वो किससे ढकी हुई है? पानी से ढकी हुई है। ये देखिए, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर, ये आपको दिखाई दे रहे हैं, ये महासागर हैं। उसके बाद में हमारी जो पृथ्वी है उसके ऊपर कितने महाद्वीप हैं? सात। देखिए मैं बता रहा हूँ आपको, नंबर एक एशिया, नंबर दो ऑस्ट्रेलिया, नंबर तीन अफ्रीका, नंबर चार दक्षिणी अमेरिका, नंबर पाँच उत्तरी अमेरिका, नंबर छः यूरोप, और सबसे लास्ट में है हमारे पास नंबर सात एंटार्कटिक महाद्वीप, यानी कि ये टोटली जो है बर्फ से ढका रहता है, यहाँ पर जीवन नहीं पाया जाता, सिर्फ यहाँ वनस्पतियाँ मिलती हैं काई और लीचन जैसी। तो ये हमारे पास पूरी विश्व की जो है वो स्थिति है जिसके ऊपर कितने महाद्वीप दिखाई दे रहे थे आपको एट प्रेजेंट में सात। अब बात करते हैं हम भारत की, कि इन सभी महाद्वीपों में भारत कहाँ है। तो आप जब आप देखेंगे, आपने मानचित्र अगर भारत का देखा है तो आपको बिल्कुल स्पष्ट यहाँ पर पीले कलर में दिखाई दे रहा है। ये देखिए किस कलर में दिखाई दे रहा है, पीले कलर में। ये देखिए, ये क्या है, भारत है हमारा। क्या है ये हमारा भारत है। तो ये महाद्वीप कौन सा है, इसको मैं कवर कर रहा हूं पूरे को, एशिया। यानी कि जो भारत की जो स्थिति है वो हमारी पृथ्वी पे वो एशिया महाद्वीप में स्थित है। कहाँ स्थित है? एशिया महाद्वीप में स्थित है। उसके बाद सेकंड जो बात आती है वो है गोलार्ध की। किसकी आती है बेटा? गोलार्ध। कि भारत जो है वो किस गोलार्ध में स्थित है। उसके लिए मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगा कि ये गोलार्ध कैसे बनता है। जो हमारी पृथ्वी है वो क्या है, एक गोलाकार की है। जब भी हम ये बात करते हैं कि पृथ्वी का आकार कैसा है तो हम क्या कहते हैं उसके बारे में, गोलाकार। हालांकि ये ध्रुवों के ऊपर जो है थोड़ी सी उभरी हुई है तो हम इसको अंडाकार भी कह सकते हैं। तो उसके लिए हमने प्रत्येक देश की स्थिति को जानने के लिए कुछ काल्पनिक रेखाएं खींची हैं। क्या खींची हैं? कुछ काल्पनिक रेखाएं खींची हैं। और उन काल्पनिक रेखाओं को क्या कहते हैं?
अक्षांश और देशांतर। कौन सी रेखाएँ कहते हैं? अक्षांश और देशांतर। जो अक्षांश रेखा है बेटा, ये खिंचती है पूर्व से पश्चिम। कहाँ खींचती है? पूर्व से पश्चिम। और देशांतर जो रेखा है बेटा, वो खींचती है उत्तर से दक्षिण। यानी कि ग्लोब के ऊपर या मानचित्र के ऊपर हमने जो है कुछ काल्पनिक रेखाएँ खींची हुई हैं। इन काल्पनिक रेखाओं को जो है दो भागों में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट अक्षांश रेखा और सेकंड हमारे पास कौन सी आ जाती है? देशांतर रेखा। कौन सी आ जाती है? देशांतर रेखा। अब हम ये हमने ये जाना कि जो अक्षांश रेखा है वो कहाँ से कहाँ खींचती है? पूर्व से पश्चिम। अब यहाँ देख भी सकते हो आप, इसमें क्या कर सकते हो आप, देख सकते हो आप आराम से। ये देखिए 36 डिग्री, 32 डिग्री, ये जितनी भी आपको वर्ताकार दिखाई दे रही है, मैं मार्क कर रहा हूं बेटा, ध्यान देना। ये अक्षांश रेखा है, ये अक्षांश रेखा है, ये अक्षांश रेखा है, ये जो भारत के बीचों बीच से गुजर रही है ये अक्षांश रेखा है। ये सारी की सारी जो है आपको दिखाई दे रही है, ये क्या है? ये तो सिरा है हमारा पश्चिम और ये सिरा हमारा क्या है? पूर्व। यानी कि पश्चिम से पूर्व या पूर्व से पश्चिम में जो रेखाएं खींची हुई हमें दिखाई दे रही हैं, ये सारी क्या कहलाती है? अक्षांश रेखाएं। अब सेकंड बताऊंगा मैं आपको बेटा, ध्यान से देखेंगे आप। अब आप इन रेखाओं को देख रहे हैं, दिखाई दे रही हैं आपको, ये दिखाई दे रही है। इन रेखाओं को क्या बोलते हैं? देशांतर। और ये कहाँ खिंचती है? ये तो है उत्तर दिशा, और ये नीचे वाली जो है, अगर मैं इसको सारी को दिखाऊं आपको, तो अगर आप ध्यान से इसे देखेंगे तो ये हमारा कौन सा सिरा है? दक्षिण का सिरा है। कौन सा सिरा है ये हमारा? दक्षिण का। तो ये जितनी रेखाएं आपको दिखाई दे रही हैं, ये सारी कौन सी है? देशांतर रेखाएँ हैं। कौन सी है? देशांतर रेखाएँ हैं। जब हम ग्लोब को इन देशांतर और अक्षांश रेखाओं के आधार पर क्या करते हैं? बांटते हैं। क्या करते हैं? बांटते हैं। तो पृथ्वी के दो भाग हो जाते हैं। अगर हम इसको किस आधार पर बांटें? देशांतर के आधार पर। ये जो रेखाएँ आपको दिखाई दे रही है ऊपर से नीचे आती हुई, ये देखिए आप, मैं खींच ही देता हूं। ये जो रेखाएँ आपको दिखाई दे रही हैं, दिख रही है ना बेटा, ये सारी, ये सारी देशांतर रेखाएँ हैं। अगर इस आधार पे अगर हम इसके दो टुकड़े कर दें, कितने टुकड़े कर दें? दो। एक हिस्सा इस साइड रह जाएगा, एक इस साइड, जैसे कि ये वाली लाइन खींची हुई है तो इधर रह जाएगा ये हिस्सा, तो कौन सा आ जाएगा? पूर्व। और इधर होगा हिस्सा, ये कौन सा आ जाएगा? पश्चिम। यानी कि जब देशांतर रेखाओं के आधार पर हम ग्लोब के ऊपर अगर पृथ्वी को बांटते हैं तो उसके अगर हम दो टुकड़े कर लें, कितने टुकड़े कर लें? दो। दोबारा रिपीट कर देता हूं बेटा मैं, ध्यान से देखेंगे आप इसको। जैसे कि ये खींच दी हमने देशांतर रेखा, ये सिरा पश्चिम और ये सिरा कौन सा हो गया? पूर्व। तो आधा ये और आधा दूसरी साइड वाला, तो गोले के कितने टुकड़े हो गए? दो। तो ये भी कौन सा गोला है? अर्ध गोला। कौन सा गोला है? अर्ध। और ये भी कितना है? अर्ध। तो अर्ध गोले को हम क्या बोल देते हैं? गोलार्ध। क्या कहते हैं? गोलार्ध। और इसको भी हम क्या कहेंगे? गोलार्ध। तो पूर्व में स्थित है वो तो कौन सा गोलार्ध हो गया? पूर्वी। और जो पश्चिम में स्थित है वो कौन सा हो गया? पश्चिमी। आया समझ बेटा कि देशांतर के आधार पर जब पूरी पृथ्वी को दो भागों में बांटा जाता है तो एक भाग क्या कहलाता है? पूर्वी, और एक क्या कहलाता है? पश्चिमी। अब भारत कहाँ है? ये रहा, दिख रहा है ना ये भारत हमें पीले कलर में, ये है भारत। कौन से गोलार्ध में हुआ बेटा? पूर्वी। भारत कौन से गोलार्ध में हुआ? पूर्वी गोलार्ध में। अब हम सेकंड लेते हैं इसका। एक रेखा आपको ये दिखाई दे रही होगी बेटा, ये खींच देता हूं मैं, खींच दी मैंने। अब भी पृथ्वी दो भागों में बट गई, ऊपरी सिरा उत्तरी, और ये नीचे वाला एंटार्क्टिका जहां तुम्हें दिखाई दे रहा है दक्षिण। तो ये भी आधा गोला, ये भी क्या हो गया? गोलार्ध। और ये भी क्या हो गया?
गोलार्ध। दो गोलार्ध हो गए हमारे पास। तो ऊपर वाले को हम क्या कहेंगे बेटे? उत्तरी गोलार्ध। और नीचे वाले को हम क्या कहेंगे बेटा? दक्षिणी गोलार्ध। अब भारत को देखो, ये भारत है बेटा, कहाँ है ये बेटा भारत? यहाँ। तो कौन से गोलार्ध में है बेटा भारत? देखिए ध्यान से इस ग्लोब पे पता लग रहा होगा, एशिया महाद्वीप में है और कौन से गोलार्ध में है? उत्तरी गोलार्ध में। तो अगर हम भारत को अक्षांशीय आधार पर देखें तो भारत किस गोलार्ध में आता है? उत्तरी गोलार्ध में। ये देखो बेटा लाइन अब कि भारत एक विशाल देश है और यह उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। कौन से गोलार्ध में स्थित है? उत्तरी गोलार्ध में स्थित। अब आपको समझ में आ गया कि भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है किसके आधार पर? अक्षांश रेखाओं के आधार पर। और भारत पूर्वी गोलार्ध में स्थित है किसके आधार पर? देशांतर रेखाओं के आधार पर। अब यहां देखो आप, भारत का जो सही वास्तविक जो स्थिति यहाँ बता बताई जा रही है अक्षांश और देशांतर को मिला के, वो देखिए ये तो है आठ डिग्री चार मिनट, ये ऐसे लिखा हुआ मिला है बेटा, ये देखो। अगर यहाँ चार की बजाय अगर पंद्रह मिनट हो जाते हैं तो एक डिग्री बढ़ जाता है, फिर यहाँ नौ डिग्री हो जाएगा, क्योंकि जो पूरी जो पृथ्वी है वो गोल है और उसके ऊपर कितने डिग्री का कोण बनता है? तीन सौ साठ का। तो उसको जब हमने डिवाइड किया तो भारत का जो ये स्थान है ये कितने डिग्री पे आता है? आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से, और सैंतीस डिग्री कितने मिनट? छह मिनट उत्तरी अक्षांशीय विस्तार है। भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है वो कितना है? ये जो आप स्थिति देख रहे हैं ना, ये जो लाइन मैंने खींची है ये अक्षांशीय रेखा है। मैं आपको वापस जो है मैप के ऊपर ही लिए चलता हूँ, जहां से हम बहुत अच्छे से इस चीज़ को क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। ये देखिए, ये भारत का मैप देखिए आप, दिखाई दे रहा है बेटा सबको? अब यहां देखो आप, ये जो रेखा है आपको दिख रही है, ये देखिए छत्तीस डिग्री उत्तर दिख रही है ना बेटा, ये दिख रही है ना, ये भारत का अक्षांश है। कौन सा अक्षांश हो गया? छत्तीस, जबकि भारत थोड़ा सा ऊपर है। ये देखिए आप, दिखाई दे रहा है, ये कितना है? सैंतीस डिग्री छह मिनट, यानी कि ऊपर का जो विस्तार है हमारा उत्तर में वो यहां तक है। उसके बाद बेटा मैं आपको नीचे लिए चलता हूं, ये देखिए जब हम नीचे आ जाएंगे तो ये भी एक रेखा है, ये देखिए ये अक्षांश रेखा, ये क्या कितने डिग्री की है? आठ की, लेकिन ये थोड़ा सा नीचे खिसका हुआ है भारत, ये देखिए तो ये कितना हुआ? आठ मिनट, सॉरी आठ डिग्री चार मिनट। तो अक्षांशीय विस्तार कितना हो गया? यहाँ से स्टार्ट हो गया भारत, यहाँ से क्या हो गया? भारत स्टार्ट हो गया यहाँ से, और यहाँ से होता होता और भारत कहाँ तक चला गया? ये ऊपर तक आइए बेटा, यहाँ तक आ गया। कितना तक आ गया? सैंतीस डिग्री छः मिनट तक। यानी कि भारत का जो विस्तार है अक्षांशीय वो कितना दिया हुआ था वहाँ? आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट। ये अक्षांशीय विस्तार है भारत का। अब सेकंड हमारे पास ये ध्यान से देखेंगे आप, देशांतरीय विस्तार। देशांतरीय कौन सा होता है? ऊपर से जो खींची हुई है। तो ये जो सिरा है ये देखिए आप, सड़सठ डिग्री सात मिनट से सतानवे डिग्री पच्चीस मिनट, ये भारत का कौन सा विस्तार है? देशांतरीय। क्योंकि ये जो सीधी रेखाएँ जो खींचती है उत्तर से दक्षिण में, ये सारी कौन सी रेखाएँ होती हैं? ये वाली, ये देशांतर रेखा है बेटा सारी। तो यही विस्तार हम देख रहे हैं, यही विस्तार हम देख रहे हैं। लेकिन अब क्या है, ये सिरा भारत का क्या हो गया? पूर्वी सिरा है, क्योंकि ये पूर्व है, और ये कौन सा सिरा है? पश्चिम। तो फिर ये क्या बोला जाएगा कि अड़सठ डिग्री सात मिनट पश्चिम से लेकर के और सतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी। देशांतर के लिए हम क्या बोलेंगे? पूर्वी। और वो दूसरी साइड में हमारे पास था, वो क्या था हमारे पास अक्षांश वाले में? तो आठ डिग्री उत्तर से स्टार्ट कर रहे थे ना हम, ये उत्तरी जो गोलार्ध में स्थित है, तो इसलिए दोनों तरीके का जो स्थिति है वो भारत की यहाँ पर दर्शाई गई है। और यहाँ किलोमीटर भी बताए गए हैं। आप ये देखिए, जो भारत का देशांतरीय विस्तार है वो कितना है? दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर जो लंबाई है भारत की। और अगर आप इसी चीज को कहाँ पर देखेंगे, अब हम अक्षांशीय विस्तार हमारा कितना है? तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर। हालाँकि अगर आप इनकी डिग्री निकालो, कैसे निकालेंगे देखो बेटा, सैंतीस डिग्री चार मिनट में से आप आठ डिग्री कितने मिनट थी हमारे पास, जितनी भी थी करीबन करीबन चार के आसपास थी, तो कितनी डिग्री के आसपास आ जाएगा? लगभग तीस डिग्री। यानी कि जो विस्तार है हमारा लगभग कितने डिग्री है? तीस के आसपास। अब दूसरे का देखो हमारे पास कितना है, कितना था बेटा? छियानवे पॉइंट समथिंग था। ये देखिए सतानवे पॉइंट कितना है, सतानवे डिग्री पच्चीस, और इसमें से घटा दो आप अड़सठ डिग्री सात मिनट, तो करीबन करीबन ये भी कितना आ जाएगा? तीस डिग्री। यानी कि भारत का जो अक्षांशीय विस्तार है वो भी तीस डिग्री है और देशांतरीय विस्तार है वो भी कितना डिग्री है? तीस। लेकिन फिर भी अगर हम उसकी किलोमीटर के अंदर जब डिवाइड करते हैं तो एक जैसा नहीं है।
हालाँकि अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार तो तीस तीस डिग्री है, लेकिन अगर किलोमीटर में डिवाइड करते हैं तो जो देशांतरीय विस्तार है वो 2933 है और अक्षांशीय जो विस्तार है वो कितना है? 3214 किलोमीटर। ये फ़र्क है थोड़ा सा इसमें, क्योंकि जो अक्षांशों के बीच की का जो अंतर होता है किलोमीटर में, वो जो अक्षांशीय जो विस्तार होता है वो थोड़ा सा क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो अब आपको ये पता लग गया है कि भारत जो है अक्षांश के आधार पर तो कौन से गोलार्ध में हुआ, उत्तरी में दे, ठीक है, और अगर देशांतर के आधार पर हुआ तो किसमें हुआ, पूर्वी में। अब हम वापस जो है उसी स्थान पर क्या करते हैं, पहुँचते हैं। ध्यान से देखेंगे आप इसको, हम वापस जो है उसी स्थान पर आ रहे हैं, ध्यान से देखिए, ये देखिए इसका जो मुख्य भाग है वो आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट अक्षांशीय है और देशांतरीय कितना है, अड़सठ डिग्री सात से लेकर के सतानवे डिग्री पच्चीस तक। ये भारत की जो है स्थिति है। और जो कर्क रेखा ये जो दिख रही है ना आपको बेटा, भारत के बीचों बीच से गुजरती है साढ़े तेईस डिग्री वाली, ये तो है तीस वाली बेटा, इससे थोड़ा सा नीचे यहाँ मानोगे आप, यहाँ से गुजरती है। वो रेखा कौन सी होती है, कर्क रेखा। वो आगे वाला जो मैप आएगा उस पर दिखाऊँगा मैं आपको। तो ये तो था भारत की स्थिति। तो भारत की जो स्थिति है और उसका जो कुल जो क्षेत्रफल है उसके अंदर वर्ग किलोमीटर कितना है, बत्तीस पॉइंट आठ लाख। इंपॉर्टेंट पर्सन है ये सारे। कितने किलोमीटर फैला हुआ है भारत, बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर के अंदर इस धरती के ऊपर क्या है, भारत फैला हुआ है। और ये जो टोटल जो भूमि है पूरे विश्व की, उसका कितना प्रतिशत है, इंपॉर्टेंट पर्सन है 2.4, यानी कि 2.4। कितना है, 2.4। और जो पूरा विश्व है उसके अंदर भारत का स्थान कितना आता है बड़े देशों में, सातवां, यानी कि हमसे कितने देश बड़े हैं, छः और बड़े हैं। कितने देश बड़े हैं, छः देश और भारत से क्या हैं, बड़े हैं। और जो भारत की जो स्थल सीमा है, जो स्थलीय विस्तार है जिसके अंदर भारत के पास स्थलीय भूमि है, वो लगभग कितनी है, इंपॉर्टेंट पर्सन है बेटा ये सारे, पंद्रह हजार दो सौ। कितना है, पंद्रह हजार दो सौ। और जो समुद्री तट रेखा, अगर हम दोनों हमारे द्वीपों को मिला लें, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को और लक्षद्वीप को, तो कितनी होती है, सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। जो हमारी जो तटीय जो रेखा है जहाँ पर समुद्र लगता है या बंगाल की खाड़ी लगती है या अरब सागर लगता है या हमारे जो द्वीप समूह, उन सबको मिला के जो भारत की जो सीमा बनती है वो कितनी बनती है, सात हजार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। अब हम बात करें यहाँ नेक्स्ट की तो उत्तर पश्चिम, उत्तर पूर्वी सीमा, यहाँ पर नए पर्वत है जिसको हम क्या बोलते हैं, हिमालय पर्वत। कौन सा पर्वत स्थित है हमारे यहाँ पर? हिमालय पर्वत। तो इसको हम क्या बोलते हैं, नवीन बलित पर्वत। क्या बोला जाता है इनको? नवीन बलित पर्वत, क्योंकि ये नए बने हैं। अरावली जो है वो बहुत पुराना है। और इसने बताया भी है, ये दक्षिण का जो भूभाग है वो उत्तर में क्या है, चौड़ा है। दक्षिण का जो भूभाग है वो उत्तर में, यानी कि जब हिमालय की तरफ आते हैं जब तो चौड़ा होता जाता है। वो मैप से भी बता दूंगा मैं जब आगे आएगा। और अगर हम साउथ की तरफ जाएंगे तो बिल्कुल क्या हो जाएगा, संकरा। श्रीलंका के पास जाओगे तो बिल्कुल जो है कम दिखाई देगा आपको। अभी मैंने बताया था, देखिए कि भारत का जो अक्षांश और देशांतर विस्तार लगभग कितना है, तीस डिग्री। अभी समझा भी रहा था मैं। पश्चिम में भारत के अरब सागर है और पूर्व में क्या है, बंगाल की खाड़ी है। लेकिन फिर भी ये बता रहा है, देखो पूर्वी और पश्चिमी विस्तार जो है उत्तर दक्षिण के विस्तार की अपेक्षा क्या होता है, कम प्रतीत होता है। और हमने जो है एक समय रेखा भी निर्धारित की है भारत में, ताकि सारे भारत का समय वहाँ से जो है मिलाया जा सके, वो है साढ़े बयासी डिग्री। ये देखिए पूर्वी देशांतर। और अगर हम पूर्वी और पश्चिम किसी भी देश का अंतर यहाँ राज्य का अंतर किया गया है, देखो गुजरात और अरुणाचल प्रदेश का, किसका अंतर किया गया है, गुजरात और अरुणाचल। अरुणाचल पूर्व में, गुजरात कहाँ पर है, पश्चिम में। तो सूर्य पूर्व में उदय होता है तो पश्चिम में थोड़ा सा लेट जाता है, तो दो घंटे का अंतर आ जाता है। वो किस वजह से आ जाता है, अक्षांश की वजह से, कि अरुणाचल का जो अक्षांश है वो पूर्व के अंदर है और जहाँ गुजरात स्थित है उसका जो देशांतर और अक्षांश है वो कहाँ पर स्थित है, पश्चिम में। तो पूरे भारत के अंदर टाइम की कोई दिक्कत ना हो, इसलिए हमने जो है साढ़े बयासी डिग्री जो देशांतर रेखा को भारत की क्या माना है, मानक यामोत्तर, यानी कि मानक समय रेखा। ये कहाँ से गुजरती है, उत्तर प्रदेश में, इलाहाबाद के पास से, मिर्जापुर से गुजरती है। उसके बाद में बात आती है भारत और विश्व। जो भारत है वो विश्व के अंदर क्या स्थिति है, तो वो मैंने अभी आपको जस्ट थोड़ी देर पहले ही बेटा जो है ये सारी चीज़ें बताई थी कि भारत जो है वो कौन से महाद्वीप में स्थित है, एशिया महाद्वीप में स्थित है। बताई थी ना अभी आपको थोड़ी देर पहले ही। ये देखिए, भारतीय भूखंड एशिया महाद्वीप के पूर्व और पश्चिम के मध्य में क्या है, स्थित है। और इसके जो है दक्षिण के अंदर जब हम जाएंगे तो कौन सा महासागर है, हिंद महासागर। और इसी से हम जो है यूरोपीय देशों से और एशियाई देशों से क्या करते हैं, व्यापार करते हैं। और भारत की स्थिति यहाँ पर किसमें है, सेंटर पॉइंट की है, केंद्रीय स्थिति है। और इसका भारत को फ़ायदा भी मिलता है। बहुत बार प्रश्न आ जाता है कि हिंद महासागर का जो है भारत के केंद्र में स्थित होने का क्या फ़ायदा है, तो व्यापार बहुत बड़ा है हमारा। जितने भी व्यापारिक मार्ग है जो यूरोप और एशिया में जाते हैं वो सारे हिंद महासागर से और यहीं से होकर के क्या है जाते हैं। और इसी वजह से बंगाल और अरब सागर की जो खाड़ी है हमारी, उसमें जो बंदरगाहें हैं उससे हमारा व्यापार क्या होता है, बहुत से देशों में होता है। ये बता रहे देखो, पश्चिमी एशिया से कर सकते हैं, अफ्रीका से कर सकते हैं और यूरोप से कर सकते हैं। इसी कारण जो है हमारे एशिया के अन्य देशों के साथ भी क्या है, निकटतम संबंध है।
और, और कोई भी देश है, ये देखिए हिंद महासागर में और किसी भी देश की जो तटीय सीमा जो है वो कैस किसकी जैसी नहीं है, भारत के जैसी नहीं है। और एक यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है बेटा, ये कवर कर रहा हूँ मैं, ये देखो आप, बहुत बार आता है स्वेज नहर के बारे में आप क्या जानते हैं, तो स्वेज नहर जो है वो भूमध्य सागर और लाल सागर, किस सागर को मिला के बनाई गई थी? भूमध्य सागर और लाल सागर, इन दोनों को जो है मिलाया गया था, ऐसे ऐसे काट के बीच में जो सथल भाग था उसको काट के नहर बनाई गई और दोनों के जल को क्या कर दिया, मिक्स कर दिया। तो उस नहर का नाम क्या था, स्वेज नहर। ये अठारह सौ उनहत्तर में खुली थी। इससे क्या हुआ था कि भारत की जो दूरी है वो यूरोप से कितनी कम हो गई थी, सात हज़ार किलोमीटर, घूम के नहीं आना पड़ता था। अब सीधे ही हम क्या करते हैं, भूमध्य सागर से कहाँ पर चले जाते हैं, लाल सागर में। एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चन है ये, बहुत बार पूछा जाता है। और ये देख लीजिए, अभी मैं आपको बता रहा था कि जब हम आगे जाएंगे तो आपको पता लग जाएगा ये सात देश हैं। फर्स्ट सबसे बड़ा कौन सा है, रूस। प्रश्न आता है ये कई बार कि विश्व के सबसे बड़े देश का नाम क्या है, रूस। सेकंड पे कौन सा है बेटा, कनाडा। थर्ड नंबर पे कौन सा है, अमेरिका। फोर्थ पे कौन सा है बेटा, चाइना। पांच पे कौन सा है, ब्राजील। छः पे कौन सा है बेटा, ऑस्ट्रेलिया। और सात पे कौन सा है, भारत। आपको ध्यान से देखना है ये कि जो विश्व के सबसे बड़े सात जो देश हैं जिसमें भारत का नाम सातवें स्थान पे है, वो हमसे पहले छः देश हैं। तो सबसे बड़ा देश कौन है बेटा, रूस। दूसरे नंबर पे कनाडा, तीसरे पे संयुक्त राज्य अमेरिका, चौथे के ऊपर चाइना, पांचवें के ऊपर ब्राजील, छठे पे ऑस्ट्रेलिया और सातवें पे कौन आ जाता है, भारत आ जाता है। ध्यान से देखेंगे और इनको जो है राइट डाउन भी करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ये देखिए मैंने अभी आपको बताया था ना, जो मैप आएगा भारत का, देखो ऊपर से अगर आप देखोगे उत्तर में तो ये सारा चौड़ा है, यहाँ पर ये देखिए कितनी चौड़ाई है, ये देखिए दिखाई दे रही ना कितना चौड़ा है, ये देखो आप, है ना इसकी चौड़ाई, ये देखिए आप यहाँ तक फैला हुआ है ये, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे दक्षिण में आप हम आ रहे हैं, जैसे जैसे हम कहाँ पर आ रहे हैं, देखिए हम कहाँ पर आ रहे हैं, दक्षिण में आ रहे हैं। ये तो देखो कितना चौड़ा है यहाँ तक, है ना, ये देखिए आप यहाँ तक फैला है। दक्षिण में आ गए तो देखिए वो संकरा हो गया ना, वहाँ था ना हमारे पास ये, ये देखिए बिल्कुल संकरा हो गया, यहाँ आगे तो बिंदु जैसा ही बच गया हमारे पास। ये विस्तार बताया गया था पीछे, तो ये मैंने आपको जो है राइट डाउन करके यहाँ पर दिखाया है भारत के किससे, मैप से। और अभी हम बात कर रहे थे जस्ट थोड़ी देर पहले कि जो हिंद महासागर की जो स्थिति है वो भारत की। अब आप देख लीजिए ये महासागर हिंद है, दिख रहा है ना आपको सभी को? दो प्रकार के मार्ग है यहाँ पर। ये जो मार्ग आपको दिखाई दे रहे हैं ये तो है वायु मार्ग, और ये जो डॉट डॉट वाले दिखाई दे रहे हैं ना बीच में कटे हुए हैं, ये कौन से हैं? समुद्री मार्ग। कौन से हैं ये? समुद्री मार्ग हैं ये। अब समुद्री मार्ग देखो आप इसमें, ये जितने भी खींचे हुए हैं ये देखो, दिख रहे हैं ना ये सारे तुम्हें, ये देखिए ये दिख रहे हैं, ये सारा देखो किससे संभव है? हिंद महासागर की वजह से। ये ये केंद्रीय स्थिति है। बाकी ये सारे देश देखो आप, भारत किसके साथ व्यापार कर सकता है? मिस्र के साथ कर सकता है, लीबिया के साथ कर सकता है, सूडान के साथ कर सकता है, इथोपिया के साथ, सोमालिया के साथ, यमन के साथ, ओमान के साथ, सऊदी अरब के, के साथ। और अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात की थी, ये देखो लाल सागर दिख रहा है तुमने, ये देखिए, और ये आगे जब चला जाएगा तो ये भूमध्य सागर आ जाता है। इन सबको क्या किया हुआ है? मिलाया हुआ। ये देखिए सवेज नहर है मिस्र में, ठीक है, इराक के साथ कर सकते हैं, कजाकिस्तान के साथ, ये हम स्थलीय व्यापार भी कर सकते हैं इनके साथ, तो पाकिस्तान के साथ स्थलीय व्यापार कर सकते हैं, तिब्बत के साथ कर सकते हैं, इन बहुत से देश हैं ऐसे जिनके साथ हम कौन सा व्यापार कर सकते हैं, स्थलीय। लेकिन कुछ देश ऐसे हैं जिनके साथ हम कौन सा व्यापार करते हैं, समुद्री व्यापार। ये देखिए इंडोनेशिया से व्यापार कर सकते हैं हम, ये देखिए सिंगापुर से कर सकते हैं, मलेशिया से कर सकते हैं, फिलीपींस से कर सकते हैं। तो ये सारे के सारी मैप्स के ज़रिए आप देखने का प्रयत्न करेंगे। जो हिंद महासागर है इसके कारण भारत, अगर इस मैप पे देखोगे, वर्ल्ड का मैप आपको दिखाई दिया जा रहा है बेटा, क्योंकि ये अफ्रीका महाद्वीप है। कौन सा महाद्वीप है? अफ्रीका। ये महाद्वीप कौन सा है जिसमें भारत खुद है? एशिया महाद्वीप है। और इधर जब हम ऊपर जब बढ़ जाएंगे भूमध्य सागर और इसको जब हम पार कर जाएंगे तो ऊपर कौन सा महाद्वीप आ जाएगा? यूरोप महाद्वीप आ जाएगा। तो ये केंद्रीय स्थिति का हमें क्या पड़ा है, लाभ मिला है। और इस कारण जितने भी ये जो मार्ग है एक दूसरे देश के साथ जा रहे हैं वो सारे भारत से होके गुजर रही हैं। देखो आप जितने भी डॉट वाली जो स्क्रीन आपको दिखाई दे रही है इस मैप पे, तो वो हमें जो है बताने का प्रयत्न कर रही है कि जितने भी प्राचीन काल के व्यापारिक मार्ग थे वो सारे भारत से होकर ही क्या है गुजरते। इसी ने बताया, ये देखिए कि भारत का विश्व के देशों के साथ जो है संपर्क क्या है, युगों पुराना, क्योंकि समुद्री मार्गों की अपेक्षा भूमार्गों से होकर जाता था पहले तो। लेकिन उसके बाद में जैसे जैसे ही क्या हुआ कि जो स्पेन के जो नाविक थे, जो पुर्तगाल के जो नाविक थे, उन्होंने क्या किया, समुद्री मार्गों की क्या कर ली, खोज कर दी। और इन सभी का जो है वर्णन हमें कहाँ पर मिलता है, उपनिषदों में मिल जाता है, रामायण में, पंचतंत्र की जो कहानियाँ हैं, भारत के जो अंक है, दशमलव जो प्रणाली है वो दूसरे देशों तक किसके जरिए पहुंची, इस व्यापार के जरिए। और भारत के मसाले हैं, मलमल है, कपड़ा है, ये सारी की सारी चीज़ें कहाँ पर जाती थी, यूरोप में जाती थी। और वहाँ से जो यूनानी जो स्थापत्य कला थी वो भारत पहुँची। वास्तुकला हमारी जो मीनारें हम देखते हैं, गुम्बद जो भारत में हम देखते हैं, ये सारी की सारी जो है वो भारत में कहाँ से पहुँची थी, यूनानी जो है संस्कृति से पहुँची थी। आज की क्लास में हम इतना ही जो है पढ़ेंगे। Thank you बेटा।